In this example y plus z small p plus z plus x small q is equal x plus y. तो यहाँ पर देखो गिवन क्या है अपने को, कैपिटल पी की वैल्यू क्या है, वाई प्लस जेड है, कैपिटल क्यू की वैल्यू क्या हो गई, जेड प्लस एक्स हो गई, और आर की वैल्यू क्या हो गई, x plus y. Then the auxiliary equation किस तरीके से लिखेंगे, d x upon P, P की वैल्यू क्या है, y plus z is equal d y upon q, q की वैल्यू क्या लिखेंगे, z plus x is equal d z upon r, r की वैल्यू लिख दी हमने एक्स प्लस वाई। नाउ हमने रिलेशन यूज़ करेंगे अलग अलग, जैसे अगर अपन देखें तो डी एक्स के नीचे क्या वैल्यू आ रही है, वाई प्लस जेड आ रही है, डी वाई के नीचे क्या आ रहा है, जेड प्लस एक्स, और डी जेड के नीचे एक्स प्लस वाई। अगर हम तीनों को ऐड कर दें, ऐड करने का मतलब है कि यहाँ पर ये मेथड ऑफ मल्टीप्लायर अगर अपन यूज़ करें तो मेथड ऑफ मल्टीप्लायर के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको क्या नज़र आ रहा है कि जैसे फर्स्ट जो पार्ट आ रहा है उसमें हम इस तरीके से रिलेशन बता सकते हैं कि एल एम और एन या तो तीनों की वैल्यू वन मान लो तब भी ऐसी वैल्यू आएगी, और या फिर हम क्या कर सकते हैं कि इन तीनों को ऐड कर दिया एक तरीके से, तो अपने पास देखो क्या बन रहा है ऊपर d x plus d y plus d z बना, नीचे टू टू ब्रैकेट में x plus y plus z. ये किस तरीके से बना, देखो आप देखोगे कि यहाँ पर एल एम एन की वैल्यू अगर अपन वन लेके चलें, जो आपने मेथड ऑफ मल्टीप्लायर पढ़ा था अभी, उसके अकॉर्डिंग अगर अपन मेथड टू के अकॉर्डिंग एल एम और एन तीनों की वैल्यू टू लेके चलें तो अपने सॉरी वन लेके चलें तो अपने ऊपर आएगा L D x plus M D y plus N D N D Z. तो एल एम एन की वैल्यू वन होने की वजह से ऊपर क्या आ गया d x plus d y plus d z upon में L L P plus M Q plus N R होता है। तो एल एम एन की वैल्यू वन होने की वजह से इन तीनों को सिंपली ऐड कर दिया। ऐड करने का मतलब हो गया कि देखो जेड भी दो हैं, एक्स भी दो है और वाई भी दो हैं, तो two x plus two y plus two z बनेगा। और इन तीनों में से टू को अगर अपन ने कॉमन ले लिया तो ब्रैकेट में क्या बचा, x plus y plus z is equal. आगे वाले पार्ट में हमने क्या किया है कि इक्वल साइन के बाद में हमने देखो डी एक्स के नीचे वाई प्लस जेड दिख रहा है और डी वाई के नीचे अपॉन जेड प्लस एक्स दिख रहा है। तो अगर मैं डी एक्स में से डी वाई को माइनस करता हूँ तो नीचे वाला जो पार्ट है उसमें जेड जो जो है वो माइनस हो जाएंगे, यानी हमारे पास ऊपर वाले पार्ट में d x minus d y करते हैं तो नीचे वाले पार्ट में y plus z minus z minus x करेंगे तो जेड से जेड कैंसिल आउट होकर वाई माइनस एक्स दिखेगा, और वाई माइनस एक्स में से माइनस अगर कॉमन ले ले तो माइनस एक्स माइनस वाई इस तरीके से नजर आएगा आपको। सिमिलरली आगे वाला पार्ट किया हमने कि d y upon z plus x is equal d z upon x plus y है। अगर डी वाई में से मैं डी जेड को माइनस कर दूँ ऊपर वाले पार्ट में तो नीचे वाले पार्ट में भी क्या होगा कि जेड प्लस एक्स में से एक्स प्लस वाई को माइनस करेंगे तो आपको minus of y minus z मिलेगा। अब किसी के माइंड में आ रहा होगा कि सर हमने ये सारी चीज़ें क्यों की, तो ये इसलिए ज़रूरत पड़ती है कि जैसे dx के नीचे अगर x की टर्म होती है तो हम सिंपली उसका इंटीग्रेशन कर सकते हैं। लाइक नीचे मान लो अपने पास dx upon x होता तो अपन कहते हैं कि वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, log x होता है। But dx upon y plus z है तो y plus z का इंटीग्रेशन अपने पास पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि हम इंटीग्रेशन कर रहे हैं विथ रिस्पेक्ट टू एक्स और वेरिएबल अपने पास नज़र आ रहे हैं वाई और जेड। तो हम कोशिश क्या करते हैं कि इस तरीके से इस इक्वेशन को सेट करने की कोशिश करते हैं कि ऊपर अगर dx दिख रहा है तो नीचे x की टर्म ही दिखे, अगर ऊपर dy दिख रहा है तो नीचे ओनली y की टर्म होनी चाहिए। बट यहाँ पर ऐसा नज़र नहीं आ रहा है, यहाँ पर dx के नीचे y plus Z आ रहा है यानी y और z की टर्म आ रही है, dy के नीचे आ रहा है x और z की टर्म, और dz के नीचे आ रही है x और y की टर्म आ रही है। तो ये पॉसिबल नहीं है। तो इसको हम रीअरेंज कर रहे हैं। रीअरेंज करने के लिए अपने पास दो मेथड थे, एक मेथड ऑफ ग्रुपिंग था और दूसरा था मेथड ऑफ मल्टीप्लायर। उनको यूज़ करके अपन ने ये जो नेक्स्ट न्यू इक्वेशन बनाई है। अब अगर आप देखो तो आपको नज़र आएगा कि देखो ऊपर d x plus d y plus d z दिख रहा है तो नीचे भी आपको x plus y plus z दिख रहा है। इसी तरीके से अगर आपको ऊपर d x minus d y दिख रहा है तो नीचे भी आपको x minus Y दिख रहा है। ऊपर अगर आपको d y minus d z दिख रहा है तो नीचे भी आपको वाई माइनस जेड नज़र आ रहा है। अगर अपन स्टार्टिंग के टू वैल्यूज़ को यूज़ करें पहले, तो now taking the first two members we have, first two values को अगर अपन लेते हैं तो देखो d x plus d y plus d z upon x plus y plus z हो गया, और ये टू है वो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से राइट साइड में चला गया तो प्लस का हो गया, और इस पार्ट को इधर लेके आ गए प्लस इक्वल साइन से इस तरफ लेके आ गए लेफ्ट लेफ्ट हैंड साइड में, तो माइनस की जगह क्या आ गया, प्लस आ गया, तो plus two d x minus d y upon x minus y equal zero. अब हम इंटीग्रेशन करेंगे। इंटीग्रेशन करने का मतलब यह है कि देखो आपको इंटीग्रेशन I think आ रहा होगा सबको कि अगर दोनों तरफ इंटीग्रेशन साइन लगा दें तो ऊपर आपको दिखेगा d x plus d y plus d z, नीचे दिख रहा है x plus y plus z. तो x plus y plus z को आप टी मान लो। अगर आप x plus y plus z को टी मानोगे तो x का इंटीग्रेशन डी एक्स, वाई का सॉरी x का डिफरेंशिएशन डी एक्स, वाई का डी वाई और जेड का डी जेड। तो x d x plus d y plus d z को पूरे को क्या लिख सकते हो एक साथ में, डी टी लिख सकते हो। तो आपके पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी वन अपॉन टी और डी टी, और वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग टी होता है। तो आपके पास टी की वैल्यू वापस पुट कर दोगे तो आपके पास बनेगा log of x plus y plus z, फिर प्लस टू। अब इधर दिख रहा है आपको d x minus d y upon x minus y, again x minus y को आप क्या मान लो, टी मान लो। अगर आप x minus Y को टी मानोगे तो डिफ्रेंशिएशन करने पर क्या आएगा, d x minus d y आएगा इस तरफ तो, और इक्वल साइन में क्या आएगा, डी टी आएगा। तो ये भी one upon t d t बन गया, तो लॉग टी डी टी हो जाएगा और टी की वैल्यू एक्स माइनस वाई रख देंगे। Is equal क्या आ रहा है, जीरो। जीरो क्या है, एक कांस्टेंट क्या है, अगर कांस्टेंट होता तो हम वेरिएबल लिख सॉरी यहाँ पर क्या लिखेंगे, एक आर्बिट्री कांस्टेंट जो हमेशा प्लस सी वन लिखते थे, यहाँ पर प्लस सी वन की जगह लॉग सी वन लिख दिया। क्यों लिख दिया, क्योंकि ये एक आर्बिट्री कांस्टेंट है और आर्बिट्री कांस्टेंट हम कोई भी रख सकते हैं, चाहे सी वन रखो चाहे सी टू रखो, लॉग सी वन रखो चाहे लॉग सी टू रखो।
तो यहाँ पर जो न्यू इक्वेशन बन के आई आपके पास वो है आपकी log x plus y plus z plus two log x minus y is equal log c one. अब आपको देखो two log x minus y दिख रहा है, अगर टू को आप पावर में लेके जाओगे तो एक्स माइनस वाई का क्या दिखेगा, स्क्वायर दिखेगा। फिर आपको नज़र आ रहा होगा कि log a plus log b, और log a plus log b कितना होता है, log a b होता है। तो हमने लिख दिया log of x plus y plus z x minus y का square is equal log c one. अब दोनों तरफ log आ रहा है, कैंसिल आउट कर दो तो आपको दिखेगा x plus y plus z x minus y का square is equal c one. Similarly हम क्या करेंगे, जो ये ऑक्सिलरी इक्वेशन से हमने रीअरेंज करके बनाया है, अब हमने एक सॉल्यूशन निकाल लिया जो आपको इक्वेशन फर्स्ट में नजर आ रहा है। इसी तरीके से हम क्या करेंगे कि दोबारा से लास्ट टू टर्म्स को यूज़ करेंगे। अब लास्ट टू टर्म्स को यूज़ करने पर देखो क्या आएगा, d x minus d y upon x minus y is equal d y minus d z upon y minus z. Again इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, log x minus y is equal log y minus z plus एक आर्बिट्री कांस्टेंट लेते हैं तो वो ले लिया हमने log सी टू। अब आपको नज़र आ रहा होगा कि log a minus log b, तो log a minus log b क्या होता है भाई, log a upon b होता है। तो log a upon b is equal क्या आ गया, log सी टू। दोनों तरफ से log cancel out कर दें तो आपको दिखेगा x minus y upon y minus z is equal c two. अब हमने अभी जो मेथड पढ़े हैं और एक जनरल सॉल्यूशन पढ़ा था स्टार्टिंग में, प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया अभी, उसके अंदर हमने कहा कि जो सॉल्यूशन होता है वो phi of u one u comma v is equal zero होता है। तो जनरल सॉल्यूशन में हम क्या लिखेंगे, phi of u comma v is equal zero. तो यू की वैल्यू क्या हो गई, x minus y upon y minus z. V की वैल्यू हम मान लेते हैं एक्स माइनस वाई का square y plus x plus y plus z equal zero. तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। एक क्वेश्चन ऊपर और देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो कि solve y square plus z square minus x square small p minus two x y q is equal minus two z x. सबसे पहले तो अपना काम क्या है कि इसमें से कैपिटल पी, कैपिटल क्यू और कैपिटल आर को अलग करना। उसके बाद में हम क्या करते हैं, एक ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाते हैं। ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या होती है, d x upon p is equal d y upon q is equal d z upon r. अगर हम ऐसा करते हैं तो आपको कौन सी इक्वेशन मिलेगी, इक्वेशन नंबर फर्स्ट मिलेगी। Taking the last two members we have. देखो लास्ट टू को लेने में क्या होगा कि आप एक बार खुद देखो कि लास्ट टू मेंबर्स में आपको नज़र क्या आ रहा है, नीचे एक में माइनस टू एक्स वाई नज़र आ रहा है, दूसरे में नीचे नज़र आ रहा है माइनस टू जेड एक्स। पहली चीज़ तो दोनों में माइनस टू माइनस टू आ रहा है तो कैंसिल आउट हो जाएगा। उसके बाद में नीचे आपको दोनों में ही एक्स नज़र आ रहा है तो एक्स भी कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आपके पास बचेगा क्या दोनों लास्ट टू टर्म्स में, d y upon y is equal d z upon z बचेगा। अब d y upon y is equal d z upon z का इंटीग्रेशन कर दें तो वन अपॉन वाई का इंटीग्रेशन आप जानते हो लॉग वाई होता है, वन अपॉन जेड का इंटीग्रेशन लॉग जेड होता है, प्लस में आर्बिट्री कांस्टेंट लिख दिया हमने log c one. Again log a minus log b बन रहा है तो इसको क्या लिख देंगे, लॉग ए अपॉन बी लिख देंगे। और अपने पास सॉल्यूशन क्या आ जाएगा, जो फर्स्ट सॉल्यूशन आ जाएगा वो आ जाएगा आपके पास y upon z is equal c one. Again हम क्या करेंगे, यूजिंग X Y Z as multiplier each fraction in first. तो हमने बताया था कि अगर अपने पास यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, मेथड ऑफ मल्टीप्लायर से दूसरा रिलेशन फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि देखो आप, अगर आप इस पार्ट को देखो तो लास्ट टू मेंबर्स से ही हमने को ऐसी फॉर्म मिल रही है कि ऊपर डी वाई है तो नीचे वाई की टर्म मिल रही है, ऊपर डी जेड है तो नीचे जेड की टर्म मिल रही है। लेकिन अब अगर इन दो टर्म्स को छोड़ के कोई भी दूसरी दो टर्म्स को लेते हैं तो अपने पास ऐसा कोई रिलेशन नहीं मिल रहा है। That means हमें करना क्या पड़ेगा, मेथड ऑफ मल्टीप्लायर यूज़ करना पड़ेगा। और मेथड ऑफ मल्टीप्लायर के लिए आपको नंबर जो हम एल एम एन चूज करते हैं, या आप कैसे चूज करोगे, या आपको आएगा प्रैक्टिस से, यानी आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करोगे तब आपको ये आइडिया लगना स्टार्ट होगा कि कौन से में कौन से एल एम एन को यूज़ करना है, कैसे हम इसको सेट कर सकते हैं। तो सेट करने की प्रोसेस क्या है कि ऊपर जो फॉर्मेट होता है उसका वो एज ए डिफरेंशिएशन नज़र आना चाहिए नीचे वाले पार्ट का, यानी नीचे जो भी पार्ट आप बन, बनता है L P plus M Q plus N R, वो कुछ इस तरीके से बने कि अगर हम उसका डिफरेंशिएशन करें तो ऊपर वाला पार्ट नज़र आए, ताकि हम उसको एज्यूम कर सकें। तो वही चीज़ करने के लिए हमने क्या किया, यहाँ पर एल एम एन को यूज़ किया एक बार एक्स वाई और जेड। तो एल की वैल्यू एक्स ले ली, एम की वैल्यू वाई और एन की वैल्यू जेड। तो आपको दिखेगा X D X plus M D Y की जगह क्या आ जाएगा, Y D Y plus N D Z की जगह क्या आ जाएगा, जेड डी जेड। नीचे क्या किया, एल पी होता है तो एल पी की जगह एल की जगह तो एक्स ले लिया और पी की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दी हुई है। फिर प्लस एम वाई, तो एम की वैल्यू क्या है, वाई है, और वाई एम सॉरी एम क्यू होता है, L P plus M Q होता है, तो क्यू की वैल्यू आपके पास है माइनस टू एक्स वाई, ये दिख रहा है आपको माइनस टू एक्स वाई। तो आपको क्या करना है, एम क्यू करना है, एम की वैल्यू वाई है तो वाई से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बन जाएगा, minus two x y square, और फिर plus N R, L L P plus M Q plus N R होता है, तो आर से मल्टीप्लाई क्या करना है, एन को, एन की वैल्यू कितनी ली हमने, जेड ली है, तो minus two x Z square बन जाएगा। अगर आप इस ब्रैकेट को सोल्व करो, नीचे वाले ब्रैकेट को, तो आपको दिखेगा x y square plus x z square minus x cube, और आगे वाली दो वैल्यू ऐसी की ऐसी रहेगी। नीचे नेक्स्ट देखो x d x plus y d y plus z d z upon, अब आपको नज़र आ रहा है कि एक्स वाई स्क्वायर तो पॉजिटिव था और minus two x y square क्या है, नेगेटिव है, और दोनों चीज़ें सेम है, तो माइनस टू में से प्लस वन करेंगे तो क्या बचेगा, माइनस वन बनेगा। तो आपके पास नीचे वाला जो पार्ट है वो कुछ इस तरीके से बन के आएगा, minus x cube minus x y square minus x z square. Yes, अब देखो x d x plus y d y plus z d z, नीचे वाले में से हम कॉमन क्या ले सकते हैं, हमने कॉमन ले लिया माइनस एक्स। अगर माइनस एक्स को कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, x square plus y square plus z square. अब ये लेफ्ट हैंड साइड वाला जो ऊपर ही ऊपर जो लेफ्ट हैंड साइड में पार्ट दिख रहा है, ये तो अपने पास किससे आया, मेथड ऑफ मल्टीप्लायर से आया, और जो राइट हैंड साइड में जो पार्ट लिया हुआ है d z upon minus two z x, ये कहाँ से आया, ये अपने पास ऑक्सिलरी इक्वेशन से आया, यानी ये वाला पार्ट और इक्वेशन नंबर फर्स्ट का जो थर्ड टर्म है वो हमने यूज़ किए यहाँ पे, क्यों किए? क्योंकि अपने को सोल्व करने के लिए दो ग्रुप चाहिए, तो हमने एक पार्ट ये ले लिया। ये देखो यहाँ पे x d x plus y d d d y plus z d z upon minus x x square plus y square plus z square, और इक्वल साइन के बाद में आया अपने पास d z upon minus two z x. दोनों में कॉमन चीज़ क्या है? Minus x, minus x left hand side में भी दिख रहा है, minus x right hand side में भी दिख रहा है, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे? कैंसिल आउट हो जाएंगे। कैंसिल आउट होने के बाद में आपको राइट हैंड साइड में डी जेड अपॉन क्या दिखेगा? टू जेड। तो टू को हमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से ऊपर ले गए तो आपके पास बनेगा two x d x plus two y d y plus two z d z upon x square plus y square plus z square is equal d z upon z. अब ऑन इंटीग्रेशन देखो, मैंने कहा था कि हम एल एम एन को कुछ इस तरीके से लेंगे कि अपने पास नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन ऊपर मिल जाए। तो अब आप खुद देखो कि x square plus y square plus z square को अगर मैं टी मान लूँ तो इसका डिफ्रेंशिएशन करूँगा तो क्या वैल्यू आएगी? Two x d x plus two y d y plus two z d z is equal क्या आ जाएगा? डी टी। तो ये one upon t d t की फॉर्म में दिखेगा और इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो अपने पास क्या आएगा? लॉग टी। तो ये आपको दिख रहा है log of x square plus y square plus z square is equal one upon z d z दिख रहा है, वन अपॉन जेड का इंटीग्रेशन क्या होता है? लॉग जेड होता है plus log c two. Same process आपको दोबारा करनी है, log a minus log b, तो क्या दिखेगा? लॉग ए अपॉन बी। तो लॉग ए अपॉन बी की फॉर्म दिख रही है आपको सामने। अब आपके पास क्या वैल्यू आ गई? लॉग से लॉग कैंसिल आउट कर दो, x square plus y square plus z square upon z is equal c two. आपके पास एक सी वन आया था और एक सी टू। देखो ये रहा आपके पास c one, c one is equal आपके दिख रहा है वाई अपॉन जेड और दूसरा आ रहा है आपके पास सी टू की वैल्यू ये आ रही है। तो जनरल सॉल्यूशन क्या होगा? Phi of u comma v लेते हैं तो यहाँ phi of c one comma c two की वैल्यू लिख दो, तो यहाँ पर आएगा आपके पास y upon z comma x square plus y square plus z square upon z equal zero. तो इस तरीके से हम जो ये इक्वेशन है आपकी partial differential इक्वेशन, उसमें Lagrange Method को अप्लाई करके हम इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। और भी आप कोई भी क्वेश्चंस बुक में हो तो आप उनको ट्राई करना, उनको सॉल्व करने के लिए मेथड ऑफ ग्रुपिंग और मेथड ऑफ मल्टीप्लायर दोनों यूज़ करना और सॉल्व करना। कुछ क्वेश्चंस आपको मैं प्रैक्टिस के रूप में कराऊंगा जब अपने पास ये थोड़ा सा सिलेबस आगे कंप्लीट होगा, अपना partial differential equation का ये चैप्टर कंप्लीट होगा, उसके बाद में अपन कुछ क्वेश्चंस और अटेम्प्ट करेंगे इनके बेस पे। फिलहाल के लिए हम ये दो क्वेश्चन किए हैं, आगे आप खुद से ट्राई करना। मैं आपको एक क्वेश्चन बैंक भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड कर दूंगा, तो उससे आप ट्राई करते रहना, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम आए तो मेरे से पूछ लेना। Thank you.